Hello, welcome to ARYA BIOLOGY classes Bhagalpur. आज हम लोग फिर कंटिन्यू होंगे कैंसर। ये जो वीडियो होगा ये, यह हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है। तो कल मैंने वीडियो अपलोड नहीं कर सका था, थोड़ा तबीयत ख़राब होने के कारण। तो चलिए आज कंटिन्यू करते हैं कैंसर। कैंसर आप जो है ना हिंदी में भी कैन्सर ही याद रखोगे, यही प्रसिद्ध भी है, लेकिन कर्क रोग इसका हिंदी होता है। पहली बात तो दुनिया में बहुत सारी बीमारी हैं, बहुत सारे रोग हैं। कुछ रोग जो होते हैं वह आसानी से लोगों को छोड़ देता है। कुछ जो है रोग बहुत भयंकर होते हैं जो मृत्यु के कारण मृत्यु भी कर सकता है। तो कैंसर एक भयंकर रोगों में से एक है, यह दिमाग में रखेंगे। और हमारे जो है भारत में, इंडिया में लाखों लोग प्रत्येक वर्ष जो है कैंसर से, से कैंसर के कारण मरता है। तो यह एक भयंकर रोग है, एक पॉइंट दिमाग में रखेंगे, भयावह जिसको कहते हो। अब कहा जाता है कैंसर है क्या, तो आप जानते हो कि हमारे शरीर में जितने भी कोशिका हैं वह कोशिका जो है ना विभाजन के कारण बहुत सारे कोशिका का निर्माण किया है। एक कोशिका से दो कोशिका, दो कोशिका से चार, नियंत्रित तरीके से विभाजन करता है। लेकिन जब शरीर के किसी भाग का ऊतक के कोशिकाओं, कोई, कोई ऊतक हो, जैसे है ये हाथ है, ये भी ऊतक है, यहाँ पे उसमें बहुत सारे कोशिका हैं, जब उस कोशिकाओं में अनियंत्रित विभाजन हो, ऐसे कैसे होता था विभाजन? नियंत्रित विभाजन होता था। और नियंत्रित विभाजन होता है तो वहाँ गांठ बन जाता है, जिसको अंग्रेजी में आप ट्यूमर कहते हो, उसी को कैंसर कहा जाता है। फिर से एक बार डिफिनेशन को, परिभाषा को देखें कि जब शरीर के किसी भाग का ऊतक के कोशिकाओं में, कोई भाग, किडनी का जो है वहाँ का ऊतक का कोशिका हो, चाहे आपका जो है लीवर का हो, चाहे वो फेफड़े का यानी कि लंग्स का हो, कोई कहीं का ऊतक का कोशिकाओं में जब अनियंत्रित मतलब नियंत्रित ना हो, लगातार विभाजन होता हो और वहाँ एक गांठ बन जाएगा यानी कोशिका का समूह बन जाएगा, तब उसे हम कैंसर कहते हैं। यानी कैंसर का मतलब यही हुआ कि जब कोशिका अनियंत्रित लगातार विभाजन करता रहे जिसके कारण गांठ बन जाए, ट्यूमर बन जाए, उसे कैंसर कहते हैं। ठीक है, अब कहता है कैंसर का कोशिकाओं का कुछ आप लक्षण को पढ़ो। यह थोड़ा सा आपको समझने में परेशानी होगा, लेकिन आपको समझना चाहिए कि कैंसर का कोशिका संस्पर्श संदमन का पालन नहीं करता, इसको कहते हैं कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। यानी जैसे कि आपको रफ में मैं बता रहा हूँ कि एक कोशिका से दो कोशिका बनता है, दो से चार बनता है, ये नियंत्रित है। और जब अनियंत्रित होगा तो लगातार वहीं पर विभाजन होगा, यहाँ पर गांठ बन जाएगा। गांठ जब बना, इसको ट्यूमर कहे, यही ट्यूमर जो है ना कैंसर कहलाता है। कहता है कि यह जो है ना, जब समान कोशिका एक दूसरे के टच में होता है, दबाव झेलता है, तो यह कोशिका विभाजन रुक जाता है। लेकिन कोशिका में देखें, यहाँ पर कैंसर में देखिए गांठ भी बन गया है, तो भी यह क्या करेगा, स्पर्श को, हाँ, स्पर्श को झेल लेगा, यानी कि कॉन्टैक्ट के कारण इसका ग्रो मतलब विभाजन नहीं रुकेगा। तो कहता है कोशिका का विभाजन जो होता है कैंसर में, ये कॉन्टैक्ट इनहिबिशन को क्या करता है, नहीं मानता है। यहाँ लिखा है मैंने क्या, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन को पालन नहीं करता, इसको कहते हैं संस्पर्श संदमन को नहीं मानता है। ठीक है, अब आ जाइए, थोड़ा फोकस कर दूं मैं वो कैमरा, कि कैंसर का कोशिका विरामावस्था में प्रवेश नहीं करता है। अब मैंने आपको अलेवेंथ में बताया था कि जब कोशिका एक से दो बनता है तो उसमें क्या होता है कि एक चक्र चलता है, इसको कहते हैं क्या, विभाजन चक्र। विभाजन चक्र में एक होता है विरामावस्था। जब कोशिका को जब विभाजन नहीं करना होता है तो वह क्या करता है, विरामावस्था में चल जाता है, इसको हम जी जीरो फेज कहते हैं। लेकिन जब यहाँ पर मैंने कहा कि कैंसर कोशिका लगातार विभाजन करता है, क्या करता है, लगातार विभाजन करता है, इसका मतलब समझे आप, यह विरामावस्था में क्या करेगा, नहीं जाएगा। ठीक है, कैंसर का कोशिका इमॉर्टल होता है। इमॉर्टल का मतलब अमर होता है, यानी एक से दो, दो से चार लगातार विभाजन करेगा, वो कोशिका मरता नहीं, वो इमॉर्टल होता है। और अन्य कोशिका मर सकता है, ठीक है, एक से दो, दो से चार किया, मर जाएगा, खत्म हो जाएगा, फिर विभाजन रुक जाएगा, हो सकता है। लेकिन कैंसर का कोशिका क्या होता है, इमॉर्टल होता है, अमर। अब एक चीज़ यहाँ पर, ये कैंसर के कोशिकाओं का कुछ पॉइंट आपको मैंने बताया, इसका गुण। अब यहाँ पे एक पॉइंट को आप दिमाग में रखिए कि कैंसर के अध्ययन के शाखा को, यानी बायोलॉजी में एक चीज़ जानिए, कोई न कोई शाखा के अंदर किसी चीज़ को अध्ययन करते हैं। जैसे आप कहते हैं कार्डियोलॉजी, कार्डियोलॉजी का मतलब, कार्डियो का मतलब होता है हार्ट, लॉजी का मतलब होता है स्टडी, यानी हार्ट के स्टडी के शाखा को कार्डियोलॉजी कहा। हाँ, इसी तरह जैसे कि इकोलॉजी, इकोलॉजी का इको का मतलब वातावरण, लॉजी का मतलब वातावरण के बारे में जब अध्ययन करते हैं तो उसको कहते हैं इकोलॉजी। ठीक है, जेनेटिक्स में आपने अनुवांशिकी का अध्ययन किया था, उसको जेनेटिक्स कहा था। उसी तरह कैंसर के अध्ययन के शाखा को ऑन्कोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं, अंग्रेजी यही है, हिंदी में भी यही है, लेकिन हिंदी का अगर शुद्ध जानेंगे कैंसर विज्ञान कह सकते हैं आप। तो सीधा कहिए ऑन्कोलॉजी किसे कहते हैं? कैंसर के अध्ययन के शाखा को हमने क्या कहा? ऑन्कोलॉजी कहा। मैंने कैंसर का यहाँ पे परिभाषा दिया और कैंसर के अध्ययन के शाखा को मैंने क्या कहा? ऑन्कोलॉजी। ये बहुत बार पूछा गया है बिहार बोर्ड में, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं दूसरा पेज में। अब जानते हो लगातार कोशिका जब विभाजन करता है तो क्या बनाता है? गांठ बनाता है, इसको कहते हो ट्यूमर। अब कहता है शरीर में जब ट्यूमर का निर्माण करता है यानी कोशिका का समूह, ठीक है, वो दो प्रकार का होता है। एक बेनाइन ट्यूमर, क्या बोला, ट्यूमर कितने प्रकार में बांटा गया? एक बेनाइन ट्यूमर, एक मैलिग्नेंट ट्यूमर। बेनाइन ट्यूमर का जो शुद्ध हिंदी होता है उसका कहते हैं सुरदम अबुर्द, और मैलिग्नेंट ट्यूमर का होता है दुर्दम अबुर्द, ठीक है। ये हिंदी बहुत टेढ़ा है, आप अंग्रेजी में ही याद रखो, बेनाइन ट्यूमर, मैलिग्नेंट ट्यूमर, ठीक है। अब कहता है ये दोनों ट्यूमर क्या है? कहता है जब शरीर के अंदर, देखो, जब शरीर के अंदर मान लिया जाए कि शरीर के अंदर हाथ में, हाथ मतलब हाथ में, हाथ में ट्यूमर बना, हाथ में ट्यूमर बना, तो वो उसी जगह क्या है, स्थिर रहे, शरीर के अन्य हिस्सों में नहीं जाए। मेरी बात को समझे? मैंने बोला जैसे हाथ में ट्यूमर बना यानी कैंसर हुआ तो वो अन्य जगह प्रवेश ना करे यानी नहीं फैले, उसी जगह रहे, उसको कहते हैं बेनाइन ट्यूमर, ठीक है। वापस आ जाओ यहाँ पर, क्या मैंने बोला कि बेनाइन ट्यूमर कैसे है, या एक निश्चित स्थान तक सीमित रहता है, यानी मूल स्थान को नहीं छोड़ता है, अतः यह फैलता भी नहीं है, और इसी कारण यह कम खतरनाक है। जब शरीर में फैलेगा ही नहीं तो कम खतरनाक होगा, इसको काट के निकाल देगा डॉक्टर। अब देखो मैलिग्नेंट जो ट्यूमर होता है इसको कहते हैं, इसको कहते हैं दुर्दम अवरुद्ध। यह मूल स्थान तक सीमित नहीं होता है, यानी शरीर के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुंच जाता है। यानी कि अगर हाथ में है तो वहाँ का ट्यूमर का कुछ कोशिका यानी गांठ का कुछ कोशिका टूटकर शरीर के अन्य हिस्सों में किसके द्वारा, ब्लड के द्वारा या लिम्फ के द्वारा, इसको कहते हैं रक्त के द्वारा या लसिका के द्वारा अन्य हिस्सों में पहुंच जाता है और वहाँ पर फिर से एक क्या करेगा, अन्य ट्यूमर का निर्माण कर देगा, यानी अवरुद्ध का निर्माण कर देगा। या यह जो होता है शरीर के विभिन्न हिस्सों में फैलता है, अतः यह क्या होता है, खतरनाक होता है। एक बार यह यदि हो जाए किसी आदमी को तो वो क्या होता है, बहुत ही मुश्किल में डाल देता है, ठीक है। तो दोनों में अंतर क्या देखा, एक निश्चित स्थान तक रहता है, नहीं फैलता है, यह क्या करता है, निश्चित स्थान तक सीमित नहीं रहता है, दूसरी जगह शरीर में जाता है, अतः यह खतरनाक होता है। अब एक टर्म को याद रखो, कि मेटास्टेसिस, ये दो नंबर में आपका सीबीएसई बोर्ड में भी पूछा है, बिहार बोर्ड में भी पूछा है, लेकिन आप हिंदी माध्यम से हो तो प्रायः सब बच्चे जो होते हैं वो हिंदी माध्यम से ही होते हैं। तो पूछा जाता है क्या मेटास्टेसिस, इसको कहते हैं मेटास्टेसिस, यही हिंदी ही होता है। मेटास्टेसिस कहता है जब ट्यूमर, यानी कि ट्यूमर मतलब जो गांठ होता है, जब ट्यूमर का कोशिका टूटकर शरीर के अन्य हिस्सों में पहुंचकर द्वितीयक ट्यूमर का निर्माण करता है, इसे मेटास्टेसिस कहते हैं। यहीं पर तो आपने देखा था मैलिग्नेंट ट्यूमर में, क्या देखा था आपने? मैलिग्नेंट ट्यूमर में देखा था कि यह जो है कौन, इसका ट्यूमर का यानी अर्बुद का कुछ कोशिका टूटकर रक्त के सहायता से शरीर के अन्य हिस्से में पहुंचता है, अतः इसे क्या कहते हैं, मैलिग्नेंट ट्यूमर कहते हैं। और इस स्थिति को, जो पहुंचने का जो स्थिति है, इसको बायोलॉजी में कहा जाता है मेटास्टेसिस। जिस बंदे को मेटास्टेसिस में कैंसर पहुंच गया, यानी शरीर के अन्य हिस्सों में मतलब फैल, फैलने वाला हो गया, तो उसको बचाना बहुत ही मुश्किल है। तो मेटास्टेसिस को मैंने क्या बोला, जब कहीं कहीं ट्यूमर हो, शरीर के किसी हिस्से में ट्यूमर हो, उसका कुछ कोशिका टूटकर दूसरे जगह पहुंचकर वहां पर द्वितीय क्या ट्यूमर का निर्माण करता है, उसे हम मेटास्टेसिस कहते हैं इस अवस्था को। ठीक है, अब आ जाओ टाइप्स ऑफ कैंसर, थोड़ा सा हल्का सा डीप में जा रहे हैं, थोड़ा सा प्लस टू से आगे। ठीक है, कहता है टाइप्स ऑफ कैंसर, कैंसर के प्रकार। तो पहले बात जानो, कैंसर हजारों प्रकार के होते हैं, हाँ दो सौ प्रकार से तो ऊपर देखा गया है। ठीक है, स्किन कैंसर हुआ, त्वचा कैंसर, किडनी का कैंसर, लंग्स का cancer, brain cancer, brain tumour जिसको कहते हो, बहुत सारा ब्लड कैंसर, ठीक है, लिम्फोमा कैंसर, तो बहुत सारे कैंसर का प्रकार है। जैसे फ़िलहाल आपने देखा होगा इस कैंसर के कारण आपका दो जो हैं अभिनेता जो फिल्म का एक्टर हैं, एक इरफान खान जो कि ब्रेन ट्यूमर के कारण उसका डेथ हो गया, उनको न्यूरो इंडोक्राइन कैंसर था, जबकि ऋषि कपूर जो है उनको क्या था, ल्यूकेमिया था, यानी ब्लड कैंसर था। तो कैंसर के बहुत प्रकार होते हैं, निश्चित प्रकार है नहीं, लेकिन यहाँ पर कुछ प्रकार जो है हम बताने का कोशिश कर रहे हैं। जैसे देखिए, उत्पत्ति के आधार पर कैंसर के प्रकार क्या हैं, उत्पत्ति कहाँ होता है। पहला है कार्सिनोमा। क्या मैंने बोला? कार्सिनोमा, हिंदी भी यही होता है बाबू, कार्सिनोमा, ये बायोलॉजिकल टर्म है, ठीक है, कार्सिनोमा। कहता है जब, जब कैंसर जो है एपिथेलियल टिश्यू, एपिथेलियल टिश्यू या सेल्स यानी उपकला ऊतक या कोशिकाओं में होता है। उपकला का क्या मतलब होता है, जैसे किडनी है ना, किडनी का जो ऊपरी सतह है इसको कहते हैं उपकला, ठीक है। इस कोशिका में लगातार विभाजन होने के कारण जब गांठ बन जाता है, इसको क्या बोलते हैं आप लोग, कार्सिनोमा। समझ गए बात को? उपकला यानी ऊपरी हिस्सा, कोई भी अंग हो उसका ऊपरी हिस्सा, चाहे अंदर से हो चाहे बाहर से, ठीक है, अंदर से मतलब यहाँ अंदर से कोशिका ये भी हुआ उपकला, अब बाहर से हुआ तो ये भी उपकला हुआ, ठीक है। तो जब किसी अंग का उपकला में कैंसर हो उसको कहते हैं कार्सिनोमा, ठीक है। अब आओ दूसरा जो है इसका हम लोग वर्ग वर्गीकरण किए हैं सार्कोमास। क्या क्या में हम लोगों ने सार्कोमास यहाँ पर है, हिंदी भी है आपका सार्कोमास। कहता है जब कैंसर मीजोडर्म, मीजो मतलब मतलब बीच में होता है या संयोजी ऊतक में होता है, संयोजी मतलब जोड़ने वाला, जैसे अस्थि में हो जाए, पेशी ऊतक में हो जाए, यह सब कोशिका में अगर हो जाए, ऊतक में हो जाए कैंसर, उसको कहते हैं सार्कोमास। वहाँ क्या था, उपकला में था, यहाँ लेकिन कहता है बीच वाला, अस्थि हुआ, पेशी ऊतक हुआ, इस सब में कैंसर हो गया, इसको कहते हैं सार्कोमास, ठीक है। आपने ये तो सुना होगा फेमस, अभी मैंने खुद बोला ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया जो ब्लड कैंसर कहलाता है एक तरह से, जो ऋषि कपूर को हुआ था ल्यूकेमिया, है, जब ब्लड कैंसर होता है इसको ल्यूकेमिया कहते हैं। इसमें क्या होता है, डब्ल्यूबीसी का नाम सुना होगा आपने, हाँ, वाइट ब्लड सेल्स, ठीक है, ये एस का मतलब छोटा सा सेल्स है, लास्ट में एस, यानी कि श्वेत रक्त कणिकाएं का संख्या लगातार वृद्धि होता है, सही, लगातार वृद्धि, यानी जितना होता है उससे कई गुना अधिक हो जाता है, सामान्य से कई गुना अधिक हो जाता है, उसे हम ल्यूकेमिया कहते हैं। ये भी एक, एक प्रकार का कैंसर है। लिम्फोमा, जब कहता है लसिका ऊतक, लिम्फ टिश्यू, लसिका ऊतक ऐसे आपने नहीं सुना होगा तो सुनिए कि जैसे कि हम लोग के शरीर में एक प्रतिरक्षा तंत्र है, उसी का हिस्सा है लसिका, उसी में पाया जाता है लसिका ऊतक। लसिका ऊतक में अगर कोई कैंसर हो उसको कहते हैं लिम्फोमा, यानी लिम्फ मतलब लसिका, लसिका ऊतक, ठीक है। तो लिम्फोमा भी हुआ, तो ये भी क्या होता है, एक प्रकार का कैंसर है। तो कैंसर के बहुत प्रकार हैं, कुछ तो मैंने यहाँ तीन चार आपको, आपको वर्णन किया, और कुछ जो है बहुत सारे आपने सुना होगा या सुनते रहेंगे आप, ठीक है। अब आइए आगे, कॉज ऑफ कैंसर, कैंसर के क्या कारण हो सकते हैं। तो याद रखिएगा कैंसर के बहुत सारे कारण हैं। बहुत लोग कहते हैं कि जैसे सिगरेट नहीं पियो, खैनी नहीं खाओ, बहुत सारी चीज़, ये सब में क्या होता है, कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो कैंसर करता है। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट को आप नोट करोगे, ये पूछा भी गया है, पूछा भी जाता है कि कार्सिनोजेन, क्या मैंने बोला कार्सिनोजेन, पहले इसको समझो तब आप खुद समझ जाओगे कैंसर के क्या कारण है। कार्सिनोजेन, क्या मैंने बोला कार्सिनोजेन, कार्सिनोजेन का हिंदी होता है कैंसर जन, नाम है जन मतलब जन्म देने वाला, कैंसर का मतलब कैंसर, कैंसर जन इसका हिंदी होता है कार्सिनोजेन का। कहता वह कारक, यानी वो कारक मतलब जानते हैं आप, जिसके कारण, वह कारक जिसके कारण कैंसर होता है उसको कहते हैं कार्सिनोजेन कहते हैं या कैंसर जन कहते हैं, ठीक है। तो कैंसर जन किसे कहते हैं, जो कैंसर करता है शरीर में, ठीक है। यह निम्न प्रकार का होता है, एक फिजिकल एजेंट हो सकता है, एजेंट मतलब कारक यानी भौतिक कारक। तो भौतिक कारक में जैसे आयनीकरण विकिरण, आयनीकरण विकिरण किसको कहते हैं, वह विकिरण या रे या किरण जिसके कारण किसी मॉलिक्यूल पर पड़ने के कारण उसको क्या बदल देता है, आयनीकरण कर देता है, यानी इतना इसमें एनर्जी होता है। तो इसमें एग्जाम्पल मैंने दिया एक्सरे यानी एक्स किरण, गामा किरण, ये भी कैंसर कर सकता है। और दूसरा है नन आयनीकरण के कारण। नन आयनीकरण में क्या होता है, आयनीकरण से कम ऊर्जा होता है, अतः यह जो है आ, किसी अणु को आयन में नहीं बदलता, इसलिए नाम ही है नन आयनीकरण। हाँ, जैसे आपने यूवी रेज सुना होगा, अल्ट्रा वायलेट रेज, ठीक है, पराबैंगनी किरण, यह भी जो है त्वचा कैंसर करता है। यह भी क्या करता है आपका, त्वचा कैंसर करता है, ठीक है। अतः इसको क्या कहेंगे आप, ये सब है भौतिक कारक। और ऐसे भी आप जानो शरीर का कोई भी कोशिका जो है ना, <coughs> सॉरी, <coughs> विभाजन जब करता है तो वह बाहरी प्रेशर को नहीं झेलना चाहता है, तो ये सब किरण जब जाता है तो वो क्या करता है, शरीर मतलब कोशिका को, शरीर के कोशिका को छेड़छाड़ करता है, उसे एनर्जी देता है, उसे परेशान करता है। अतः वो परेशान होकर के क्या करता है, विभाजन करना शुरुआत कर देता है। जब अनियंत्रित विभाजन होगा तो तुम समझते ही हो कैंसर हो सकता है, ठीक है ना। तो ये भौतिक कारण था। अब है, चलिए यहाँ पर आइए, केमिकल एजेंट, वहाँ फिजिकल एजेंट था, तो यहाँ हुआ रासायनिक कारक, रासायनिक कारण, रासायनिक कारक, रासायनिक कारण जो रसायन यानी जो रसायन या जो केमिकल जिसके कारण कैंसर होता है, जैसे तंबाकू का धुआं में होता है, ठीक है, तंबाकू, तंबाकू के धुआं में जो फेफड़े का कैंसर करता है, खैनी में होता है जो निकोटीन जो माउथ कैंसर करता है वो भी हुआ, आर्सेनिक हुआ, बेंजीन हुआ, ये सब भी क्या करता है शरीर में, क्या करता है, कैंसर करता है, इसलिए रासायनिक कारक कहते हैं। चलिए यहाँ पर आ जाइए, कुछ जैविक कारक भी है। जैविक कारक में कुछ तो बस यही है, फेमस है, क्या नाम है आपका, आ, ये जो है आपका जैविक कारण बायोलॉजिकल एजेंट जो है ऑन्कोजेनिक वायरस है, और जिसको कहते हैं अवृद्धीय वायरस, अवृद्धीय वायरस कहते हैं इसको हिंदी में, ऑन्कोजेनिक वायरस। तो कहता है ये ऑन्कोजेनिक वायरस ही याद रखना, अवृद्धीय वायरस ज़्यादा नहीं पूछा जाता, हिंदी में भी ये करके यही पूछेगा। कहता है पहली बात यहाँ पर समझो, थोड़ा सा रफ कर दे रहा हूँ तब समझने में आसानी होगा। जैसे कोई कोशिका जो है ना, कोशिका के अंदर केंद्रक होता है, केंद्रक के अंदर जो होता है जीन होता है, जिसको डीएनए कहते हो आप। डीएनए का बहुत बड़ा धागा होता है जिसमें जीन, तो हजारों जीन है, हजारों जीन है, तो इसमें से एक जीन का नाम है प्रोटो ऑन्कोजीन।
ऑन्कोजीन। क्या नाम है? प्रोटो ऑन्कोजीन। प्रोटो का मतलब प्रथम, ऑन्कोजीन का मतलब कैंसर करने वाला जीन, ठीक है। कहता है प्रोटो ऑन्कोजीन होता है, या प्रोटो ऑन्कोजीन जो होता है मतलब कि सक्रिय नहीं होता है। जब यह सक्रिय नहीं होगा तो यह कोशिका हाँ लगातार विभाजित नहीं करेगा और कैंसर नहीं होगा। लेकिन यह प्रोटो ऑन्कोजीन जब बदल जाए किसमें? ऑन्कोजीन में। किसमें बदल जाए? ऑन्कोजीन में। प्रोटो ऑन्कोजीन किसमें बदल जाए? ऑन्कोजीन में। तब यह सक्रिय हो जाता है और कोशिका क्या करता है? लगातार विभाजन करता है, लगातार विभाजन करता है और वहाँ गांठ बन जाता है, कैंसर हो जाता है। तो प्रोटो ऑन्कोजीन होता है हम लोगों में, लेकिन वो सक्रिय नहीं होता है। उसको सक्रिय में बदलने वाला कौन है? वही ऑन्कोजेनिक वायरस। यानी यहाँ पर ऑन्कोजेनिक वायरस आएगा, प्रोटो ऑन्कोजीन को किसमें बदल देगा? ऑन्कोजीन में। और क्या करेगा? यह कोशिका के अंदर क्या क्षमता आ जाएगा? लगातार विभाजन करने का, ठीक है। तो कहता है जब प्रोटो ऑन्कोजीन किसमें बदल जाए? ऑन्कोजीन, तो कोई भी कोशिका अपना आपा खो देता है और लगातार विभाजन करता है, जिसके कारण कैंसर हो जाता है। तो यही चीज़ हम आपको समझाए रफ में। अब आ जाइए यहाँ पर आप, ठीक है। तो कहता है समान कोशिका में क्या होता है, देख लीजिए, प्रोटो ऑन्कोजीन होता है। जब यह जब यह ऑन्कोजीन में बदलता है, ऑन्कोजीन मतलब सक्रिय जब हो जाता है, तब कोशिका क्या होता है? अनियंत्रित लगातार क्या करता है आपका? विभाजन करता है, ठीक है, और कैंसर हो जाता है। तो ऑन्कोजेनिक वायरस क्या करता है? प्रोटो ऑन्कोजीन को किसमें बदलता है? ऑन्कोजीन में। और यही नहीं, दूसरा से भी एजेंट वगैरह भी यही करता है, प्रोटो ऑन्कोजीन किसमें बदल देता है? ऑन्कोजीन में, ठीक है। तब वो लगातार क्या करता है? विभाजन करने लगता है। तो यही कारण था किसका? कैंसर होने का। अब किसी बंदे को अगर कैंसर हो जाए तो कैंसर का अभिज्ञान कैसे करेंगे, निदान कैसे करेंगे? तो कैंसर का कैसे पता करेंगे उस बंदे में क्या है, कैंसर है? तो निम्न तरीकों से पता किया जाता है। तो ये तरीका थोड़ा सा नाम टेढ़ा है, लेकिन आपको जानना चाहिए। बायोप्सी हिंदी में ही इसको कहते हैं जीवती परीक्षा, यानी जीवती परीक्षा। जैसे मान लीजिए किसी आदमी को कहीं गांठ बन गया शरीर के अंदर कि लगता है उसको कैंसर हो गया, ठीक है, तो वो ऊतक या कोशिका को क्या करता है, निकाल के उसको सेक्शन कर दिया जाता है, मतलब काट दिया जाता है। और सेक्शन कर सेक्शन काट कर माइक्रोस्कोप के अंदर अध्ययन किया जाता है, देखता है कि उस कोशिका के अंदर क्या-क्या बदलाव हुआ है। अगर मान लिया जाए कोशिका विभाजन करने की क्षमता अधिक हो जाए, माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या अधिक हो जाए, हाँ, केंद्रक का जो है, साइज है, आकार वो बड़ा हो जाए, तो समझ जाएगा ये कैंसर का लक्षण है। तो बायोप्सी करता है एक।
दूसरा रेडियोग्राफी, ये तकनीक के द्वारा भी, तो विकिरण चित्रण जिसको कहते हैं, यानी कि एक्सरे का प्रयोग करके उसका एक चित्र निकालेगा, विकिरण चित्रण, उसके अंदर से देखेगा गांठ है कि नहीं है, तो ये एक रेडियोग्राफी के द्वारा भी पता कर लिया जाता है किसी बंदे में है। एक कंप्यूटर से होता है, यानी सीटी स्कैन जिसको कहते हैं, सीटी यानी कंप्यूटर टोमोग्राफी, इसको कहते हैं अभिकलित टोमोग्राफी। इसके अंदर भी देखा जाता है कि शरीर के अंदर अगर मान लीजिए कि बहुत डीप में कोई कैन्सर है तो इसके द्वारा पता किया जाता है। एक बहुत ही बड़ा टेक्निक आया जिसको कहते हैं एम आर आई। क्या कहते हैं इसको? एम आर आई, ठीक है। इसको कहते हैं हम लोग क्या? मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। इसका फुल फॉर्म ही पूछा है बिहार बोर्ड में, मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। इसका हिंदी होता है चुंबकीय अनुनादी इमेजिंग। इसमें क्या होता है, एक मजबूत चुंबकीय क्षेत्र लिया जाता है और अनायनकारी, मतलब अनायनकारी विकिरण किसको कहते हैं, जो जैसे कि आपको बोलते हैं पराबैंगनी किरण, यह दोनों की मदद से क्या करता है, शरीर के अंदर जो जीवित ऊतक है उसका अध्ययन किया जाता है, देखें कि इसके अंदर गांठ बना है कि नहीं बना है या कैन्सर है कि नहीं है। तो एमआरआई तरीके से भी पता किया जाता है। आजकल बहुत एडवांस तकनीक आया है, मोलिकुलर बायोलॉजी टेक्निक। क्या नाम है? मोलिकुलर बायोलॉजी टेक्निक, आणविक जैव तकनीक। इसमें क्या करता है, कुछ अणु जैसे एंटीबॉडी एक अणु है, शरीर में डाला जाता है और यह क्या करता है, कोई भी एंटीबॉडी अपने एंटीजन से बंधता है, यानी बनता है। जैसे ताला और चाबी है ना, वो चाबी ताला से ही बंधेगा, जिसका चाबी है उसी से आ, मतलब कि खुलेगा। उसी तरह एंटीबॉडी जो होता है, जैसा डालोगे उसका एंटीजन अगर शरीर में रहेगा तो बैठेगा। अगर किसी बंदे को कैन्सर हुआ है तो कैन्सर का एंटीजन भी होता है शरीर में, तो वो एंटीबॉडी किससे बैठ जाएगा, कैन्सर के एंटीजन से। जैसे बंधा तो समझ जाएगा कि नहीं इसको कैन्सर है, अगर नहीं बंधा तो नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये एंटीबॉडी किससे बनता है, एंटीजन से। तो ये, ये एक एडवांस है, इधर का मतलब कि बहुत इधर रिसर्च करके खोजा गया है, ठीक है। तो ये भी तकनीक है। चलिए, अगर किसी बंदे को कैन्सर हो जाए या फिर है तो कैन्सर का उपचार कैसे करोगे, कैसे किसी बंदे का कैन्सर ठीक किया जाता है। ऐसे जो है ना, कैन्सर अगर शुरुआत में पता चल जाए तो समझो कि वह ठीक हो सकता है। अगर थोड़ा लेट हो जाता है तो रिकवर करना जो है ना कैन्सर का बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो फिर भी लोग इलाज करवाते हैं, चाहे वो स्टेज बढ़ जाए या घट जाए। शुरू में पता चला तो ठीक तरह से, ठीक ढंग से या ठीक तरह से इलाज होता है। अगर लेट से हुआ तो इलाज संभव नहीं है, बट कुछ उपाय हैं, उसका उपचार करने का तरीका है, कोशिश करता है तो क्या-क्या तरीका है, चाहे शुरुआत में खोजें चाहे लेट से। तो कैन्सर का उपचार जो है निम्न तरीकों द्वारा किया जाता है। एक तो आपने सुना होगा सर्जरी, कहते हैं सर्जरी करके निकाल दिया, यानी सर्जरी होता है शल्य क्रिया कहते हैं। इसमें डॉक्टर जो क्या करता है, कोई भी कैन्सर के ट्यूमर को, यानी ट्यूमर को, वही जो गांठ होता है उसको काट कर बाहर निकल दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर याद रहे कि बहुत अगर डीप है शरीर में, जैसे मान लीजिए किडनी के अंदर है, ठीक है, या फिर कहो कि इंटेस्टाइन आंत के अंदर है, तो काट कर निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन कहीं हाथ में हो, पैर में हो, जहाँ पर, तो आसानी से शल्य क्रिया के द्वारा नहीं काट के डॉक्टर बाहर निकाल जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि शरीर के किस जगह पर है, ठीक है। सर्जरी के द्वारा एक। दूसरा है रेडिएशन थेरेपी। अगर शरीर के बहुत अंदर में है कोई, जैसे ब्रेन के अंदर, ठीक है, आ, उसका जो है सर्जरी करना मुश्किल है, ठीक है, तो विकिरण चिकित्सा करता है। मतलब इसमें विभिन्न प्रकार का विकिरण, जिसको आप गामा रेज या यूवी रेज या एक्सरे कह सकते हो, ये सब का उपयोग कर कैंसर के कोशिका को नष्ट किया जाता है बाहर से, इसको कहते हैं लेजर, ठीक है। लेजर में वो क्या होता है, विकिरण होता है, जिसके कारण क्या होता है, वह कोशिका को, कैंसर की कोशिका को मार देता है। जब कैंसर का कोशिका मर जाएगा, नष्ट हो जाएगा, तो फिर वो विभाजन करना बंद कर देगा। अब केमिकल थेरेपी भी आया है, रसायन चिकित्सा। इसमें क्या होता है, रसायन अणु होते हैं, इसको रसायन ड्रग कहते हैं, बहुत सारे नाम हैं इसका, ठीक है, बहुत विभिन्न प्रकार का होता है, वो डिपेंड करता है कि वो रोगी कितना पुराना है या रोग कितना घातक है कैंसर का, तो वो रसायन का विभिन्न प्रकार का डोज है, विभिन्न प्रकार का जो है उसका नाम है। तो उसको रसायन ड्रग के अंदर रखिए आप, रसायन ड्रग का उपयोग कर कैंसर का क्या करता है, कोशिका को नष्ट किया जाता है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, रसायन चिकित्सा या केमिकल थेरेपी। अब एक चीज़ याद रखो, ये तीनों जो हमने बताया आपको, शल्य चिकित्सा जिसको शल्य क्रिया भी कहते हैं, रेडिएशन थेरेपी विकिरण चिकित्सा, केमिकल थेरेपी रसायन चिकित्सा, कभी-कभी किसी पेशेंट में तीनों का एक साथ उपयोग किया जाता है। मैंने खुद देखा है एक रिलेटिव में, ठीक है, तीनों का उपयोग किया गया है। कभी-कभी क्या होता है, ऊपर तीनों को एक साथ उपयोग किया जाता है, डिपेंड करता है कि क्या उसका अवस्था है कैंसर का, तीनों का उपयोग किया जाता है। लेकिन एक लास्ट में और इधर एडवांस एक आया है तरीका, जिसमें क्या करता है, इम्यूनोथेरेपी कहते हैं इसको, यानी इम्यूनोथेरेपी मतलब प्रतिरक्षा चिकित्सा। अब क्या करता है, इसमें एक उदाहरण देते हैं आपको, जो एन सी ई आर टी में दिया था, इसी उदाहरण से हम चलते हैं। एक अल्फा इंटरफेरॉन नाम का मतलब कि अणु है, क्या है, इन अल्फा इंटरफेरॉन करके क्या है, अणु है, मॉलिक्यूल है, जैव अणु है। इसको कैंसर के रोगी में अंदर सुई के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। यह क्या करता है, हम उस रोगी के प्रतिरक्षा तंत्र को इतना मजबूत कर देता है, सक्रिय करता है कि ट्यूमर को नष्ट करने में शरीर को क्या करता है, मदद मिलता है। तो ये क्या हुआ, इम्यूनोथेरेपी। चूँकि अल्फा इंटरफेरॉन जो है ये इम्यूनोथेरेपी में आता है। प्रतिरक्षा तंत्र को क्या किया, ये मजबूत किया। जब अल्फा इंटरफेरॉन किसी कैंसर रोगी में दिया जाता है तो उसका प्रतिरक्षा तंत्र क्या करता है, या मजबूत कर देता है या सक्रिय कर देता है। जैसे सक्रिय करता है तो इसका मतलब है प्रतिरक्षा तंत्र क्या हुआ, हमारा और मजबूत हुआ, जिसके कारण जहाँ भी है ट्यूमर उसको हमारे शरीर में नष्ट करने में खुद से क्या है, मदद करेगा। तो ये इम्यूनोथेरेपी है। लेकिन यहाँ पर मैंने एक चीज़ लिखा है कि जब रसायन औषधि का उपयोग किया जाता है किसको, रोगी को ठीक करने में, यहाँ वापस आ जाओ, ये ये केमिकल थेरेपी इसको कहते हैं आप क्या, रसायन चिकित्सा। इसमें बहुत सारे रसायन ड्रग हैं, यानी रसायन अणु है। जब रसायन औषधि जिसको कहते हैं, रसायन ड्रग्स का उपयोग करते हैं तो इसका साइड इफेक्ट दिखा गया है, यानी पेशेंट में जैसे इस चीज़ का उपयोग किया जाता है, चाहे अकेला इसका उपयोग करे या चाहे सबके सबके साथ यूज करे, यानी कि सर्जरी के साथ भी, रेडिएशन के साथ, केमी, केमिकल थेरेपी तीनों करे, या सिर्फ इसका अकेला यूज करे किसी भी रोगी को कैंसर मतलब ठीक करने के लिए, तो क्या करता है, इसका साइड इफेक्ट होता है। साइड इफेक्ट मतलब जैसे दवाई खाते हैं, उनका कहता है इसका साइड इफेक्ट है। जैसे किसी किसी को दवाई जब लेता है तो देखा होगा कि उसको क्या होता है, रेशेस हो जाते हैं, खुजलाहट होता है, हाँ, पित्ती उछल जाता है, तो वो क्या है, साइड इफेक्ट है दवाई का। उसी तरह जब रसायन औषधि का उपयोग किया जाता है ना, तो इसका साइड इफेक्ट है, इसको दुष्प्रभाव कहते हैं। क्या क्या होता हो सकता है भाई रसायन औषधि का दुष्प्रभाव? कहता है इससे बाल पूरा झड़ जाता है, हाँ, बहुत कम रहता है बाल, हाँ, और रक्तता, ब्लड की कमी हो जाता है, उल्टी होने लगता है उसको बहुत ज़्यादा, जिसको कि ये जो इलाज करता है ना रसायन ड्रग से, उसको उल्टी हो जाता है। तो ये सब होता है। जैसे आपने युवराज सिंह को सुना होगा, बहुत पहले जो है युवराज सिंह का, यानी पाँच सात साल पहले जो है ना, ये बाहर में उसको जो है फेफड़े में एक ट्यूमर बना था, ठीक है, उसका इलाज करने के लिए उसको रसायन बहुत दिया गया था, रसायन औषधि, तो उसका बाल उसमें बहुत उड़ गया था, ठीक है। मनीषा कोइराला का भी आपने सुना होगा, लेडीज है लेकिन सब बाल झड़ गया है उसका, तब कैंसर से अभी वो ठीक है, और उसमें रक्ता भी हो जाती है, उल्टी हो जाती है। तो ये सब है साइड इफेक्ट, तो ये नोट करके हमने लिख दिया। तो आज मैंने जो आपको बताया, थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा हाथ भी थरथरा रहा है, थोड़ा वीडियो जो है बनाने में आपका जो है मोबाइल में हाथ से पकड़ता हूँ, या स्टैंड नहीं है और इसीलिए दिक्कत होता है। खैर कोई बात नहीं है, तो आप एडजस्ट कर लेंगे, वीडियो को रोक लेंगे और इसके बाद आप लिखेंगे और समझेंगे। तो आज मैंने कैंसर के बारे में आप लोगों को बताया हिंदी में, और एन सी ई आर टी का सवाल ज़रूर बनाना और पढ़ना भी। ऐसे आप नहीं पढ़ोगे तो उतना मैं आप लोग को जो है कवर कर देता हूँ और कुछ पॉइंट एक्स्ट्रा भी देता हूँ, जैसे कैंसर का प्रकार वगैरह बहुत ज़्यादा नहीं दिया गया है एन सी ई आर टी में। तो आपको मैंने आज जो है कैंसर के बारे में बताया, और कल मैं इंग्लिश मीडियम के लिए कोई वीडियो बनाऊंगा, इसके बाद फिर हिंदी मीडियम के लिए थोड़ा आप लोग के लिए हिंदी मीडियम में थोड़ा सा क्या होता है, इंग्लिश पॉइंट और हिंदी पॉइंट दोनों लिखना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा जो है बड़ा हो जाता है, इसलिए आप इसको पढ़ेंगे। और ये लास्ट तक हमने बताया, शुरू से लास्ट, फिर मैं लास्ट से ऊपर जा रहा हूँ, और ये जो है आपका यहाँ से ये वाला वीडियो जो है आपको आज अपलोड कर दूंगा, कल आप लोग पढ़ेंगे। और फिर जो है ट्यूमर का प्रकार मैंने बताया, यहाँ पर देख लो। और ये जो है ये डेफिनेशन और लास्ट में कैन्सर का अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहते हैं, ये सब तो मैंने आपको बता दिया। आज का वीडियो जो है आपका कैन्सर के बारे में था, आप लोग पढ़ेंगे और वीडियो में अगर समझ में नहीं आएगा तो वहाँ भी कमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा बुरा जो कमेंट करोगे कमेंट करोगे आप सब हम देखेंगे आ, और सुधार करने की कोशिश करेंगे। और आप लोग पढ़ेंगे और लॉकडाउन का पालन करेंगे और आप लोग स्वस्थ रहिए तब तक तब तक के लिए आपको धन्यवाद।